नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और कल है Monday का ट्रेडिंग सेशन और कह सकते हैं नया वीक स्टार्ट होगा। इस वीक में ऑलरेडी एक Monday आपका फ्राइडे का हॉलीडे होगा क्योंकि वहाँ पे दिवाली है, तो जाहिर सी बात है मुहूर्त ट्रेडिंग वहाँ पे होगी। तो कह सकते हैं एक छोटा वीक है, तो यहाँ पे क्या हो सकता है मार्केट में, इसको हम अंडरस्टैंड करेंगे। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ बात कर लेते हैं यहाँ पे निफ्टी की। और निफ्टी की अगर आप क्लोजिंग देखोगे यहाँ पे, ये मैं हटा देता हूँ ताकि थोड़ा सा आपको कन्फ्यूज़न क्लियर हो। अराउंड 24,200 के आसपास की यहाँ पे क्लोजिंग है, 24,180 की क्लोजिंग है, 24,200 के नीचे है। अब इंपॉर्टेंट क्या है, अब ये एक सपोर्ट के आसपास आ रहा है, तो क्या ये यहाँ से सपोर्ट लेके बाउंस करेगा? क्योंकि ये जो पर्टिकुलर एरिया एक सपोर्ट का है, क्या यहाँ से एक बाउंस आएगा या फिर यहाँ पे ये कंसोलिडेशन करेगा? मीन्स यहाँ से फॉल हुआ, यहाँ पे थोड़ा सा सपोर्ट लेने की कोशिश करके फिर ये इस तरीके से ब्रेकडाउन देगा, या फिर आपका यहाँ से एक स्ट्रॉन्ग पुल बैक आएगा। ये चीज़ हमें सोचनी पड़ेगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा को, और ऑप्शन चेन डाटा को अगर हम देखें यहाँ पे, तो यहाँ पे हमें क्या चीज़ देखने को मिल रही है कि इस पर्टिकुलर सीरीज़ जो कि मंथली सीरीज़ है, इसमें आपको देखने को मिलेगा चौबीस पाँच सौ स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। इसके बाद अगर देखा जाए तो चौबीस चार सौ यहाँ पे करीब 53 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। इवन चौबीस तीन सौ पे भी करीब 36 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे बना हुआ है। पुट पे सिर्फ 23 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। चौबीस पाँच सौ के पुट पे अभी भी स्टिल 48 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। यानी अभी भी यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पे जो लॉन्ग अनवाइंडिंग है वो अभी भी यहाँ पे कंटिन्यूसली हो सकती है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब नीचे की तरफ 24,000 के लेवल पे अगर बात करें तो 17 लाख का ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड पे दिख रहा है, बट पुट साइड पे भी 49 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। तो आपको इसी नंबर पे नज़र रखनी है। अगर ये नंबर धीरे-धीरे बढ़ता जाता है और मार्केट नीचे आ रहा है तो जाहिर सी बात है 24,000 निफ्टी इसी पर्टिकुलर सीरीज़ में ब्रेक कर सकता है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं, चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। तो यहाँ पे देखो 15 मिनट का टाइम फ्रेम का मैं चार्ट लगाता हूँ। अब देखो यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि चौबीस तीन सौ पे भी कॉल राइटर यहाँ पे कॉन्फिडेंस दिखा रहे हैं। तो सबसे पहले हम चौबीस तीन सौ यानी चौबीस तीन सौ का जो एक रेजिस्टेंस पॉइंट होगा वो होगा 24,340 का। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसने क्या किया था, एक लो बनाया था, उसके बाद यहाँ पे इसने कंसोलिडेशन किया, फिर ये ब्रेकडाउन हुआ है। तो जाहिर सी बात है जब ये ऊपर की तरफ जाएगा तो ये इसके लिए एक रेजिस्टेंस का पॉइंट बनेगा, तो यहाँ से ये दोबारा से नीचे आ सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगर बाउंस यहाँ पे आता है और मान लीजिए कोई स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक आता है तो ऊपर की तरफ जो हाईएस्ट लेवल ऑफ रेजिस्टेंस होगा वो यही होगा 24,450। इसके ऊपर निकलेगा, बहुत बड़ा यहाँ पे एक क्वेश्चन है, क्योंकि इसके ऊपर निकलेगा तो ही मार्केट में फर्दर शॉर्ट कवरिंग यहाँ पे होगी। अदरवाइज यहाँ पे जो उन्होंने शॉर्ट बना रखे हैं इस पर्टिकुलर लेवल से फिर दोबारा आपको सेलिंग देखने को मिलेगी, ये ध्यान में रखिएगा। नीचे आपका टारगेट कौन सा पेंडिंग है, सीधी बात है चौबीस हज़ार, इवन चौबीस हज़ार नहीं तेईस हज़ार नौ सौ पेंडिंग है। क्यों पेंडिंग है? क्योंकि एक ये स्विंग लो है जहाँ से इसने एक दोबारा रैली बनाई थी, तो यहाँ पे ये एक नया स्विंग लो बना सकता है, बट यहाँ से एक सपोर्ट लेके बाउंस भी आएगा, ये ध्यान में रखना, क्योंकि ये काफ़ी हद तक एक अच्छा सपोर्ट यहाँ पे बना हुआ है। और ऊपर से करीब करीब अगर जब निफ्टी यहाँ पे पहुँचेगा तो अराउंड आपका नौ परसेंट का करेक्शन आपको करीब करीब मिल जाएगा, ठीक है, जो कि काफ़ी हेल्दी करेक्शन होता है नॉर्मल मार्केट कंडीशन। क्योंकि यहाँ पे क्या है कि कोई ऐसा न्यूज़ फ्लो नहीं है ग्लोबल मार्केट में जहाँ पे ग्लोबल भी गिर रहे हो, हम भी गिर रहे हो, कहीं कोई बड़ी प्रॉब्लम हो, ये हमारा नॉर्मल हेल्दी करेक्शन है जो मार्केट में आया है, ठीक है। तो इस लेवल से एक बाउंस देखने को मिल सकता है। कहाँ तक देखने को मिल सकता है? अराउंड एक्सपेक्टेशन जो मेरी होगी वो चौबीस हज़ार पाँच सौ तक की होगी, ठीक है। अब देखो कल क्या हो सकता है। देखो कल के लिए अगर मैं सिंपल सी चीज़ बताऊँ तो ऑलरेडी हमने एक लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक फॉल देख चुके हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कल के लिए जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि ये थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेशन कर जाए। कंसोलिडेशन मतलब ये जो पर्टिकुलर रेंज इसने बनाई है, इस रेंज में ही ये टाइम पास कर ले, अराउंड चौबीस हज़ार दो सौ पचास से लेके चौबीस हज़ार अस्सी, इस रेंज के अंदर ये टाइम पास करता है, ठीक है। मान लो एक दो दिन इस रेंज के अंदर टाइम पास करेगा, फिर दोबारा जब ब्रेकडाउन देगा तो ये सीधा सीधा तेईस हज़ार नौ सौ तक चला जाएगा। तो कल के लिए इंपॉर्टेंट यही है कि ये थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेशन कर सकता है, मतलब नीचे के लेवल पे आपको बाइंग भी देखने को मिल सकती है, ऊपर के लेवल पे आपको सेलिंग भी देखने को मिल सकती है। यानी ये कंसोलिडेशन निफ्टी के लिए यहाँ पे बन रहा है, क्योंकि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में ऑलरेडी एक अच्छा खासा इसने मूवमेंट दे चुका है, ठीक है। वहीं अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें, अब देखो बैंक निफ्टी के लिए क्या है, बैंक निफ्टी ने आपका लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक ब्रेकडाउन दिया था, 51,000 के नीचे ट्रेड किया और जैसे ही 51,000 के नीचे ट्रेड किया ऑलमोस्ट 700 पॉइंट का यहाँ पे फॉल आया है। तो बैंक निफ्टी के लिए अब एक चीज़ ध्यान में रखना, क्योंकि बैंक निफ्टी अगर यहाँ पे नया लो बनाएगा तो जाहिर सी बात है ये भी यहाँ पे थोड़ा सा एक कंसोलिडेशन कर सकता है। मतलब अब आपको यहाँ पे दो हो सकता है छोटी-छोटी कैंडल इस तरीके की मिल सकती है, जैसे यहाँ पे इसने एक फॉल दिखाया, ठीक है, फिर ये दो कैंडल बनी जिसमें कंसोलिडेशन हुआ, उसके बाद फिर तो यहाँ पे दो कैंडल इस टाइप की ये कंसोलिडेशन कर सकता है। मतलब कल का ट्रेडिंग सेशन और परसों का ट्रेडिंग सेशन इसके लिए कंसोलिडेशन वाला हो सकता है, उसके बाद ये एक नया ब्रेकडाउन दे सकता है, ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा, ठीक है। तो मोस्ट प्रॉब्ली जो कल का ट्रेडिंग सेशन है वो मेरे को थोड़ा सा साइडवेज दिख रहा है, क्योंकि लास्ट ट्रेडिंग सेशन में एक अच्छा मूवमेंट हो गया है। लेकिन फिर भी अगर आप कोई भी पोजीशन बनाओ तो नेगेटिव साइड पे ही बनाइएगा, क्योंकि ट्रेंड नेगेटिव है, तो अगर नेगेटिव अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे सेल करके काम कर सकते हो, ठीक है।
अगर हम लास्ट ट्रेडिंग सेशन की ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन देखें तो हमें देखने को मिलेगा करीब 250 पॉइंट डाउ गिर के बंद हुआ है। तो जाहिर सी बात है उनके लिए भी अब ये अगले आने वाले 10 दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये यूएस के इलेक्शंस हैं और वो इलेक्शंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप अगर आते हैं तो थोड़ा सा इंडिया के लिए नेगेटिव रहता है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप बहुत ज़्यादा कह सकते हैं कि फार्मा कंपनी हो गया और आईटी कंपनी में बहुत ज़्यादा थोड़ी सी प्रॉब्लम्स, मतलब रूल रेगुलेशन को ज़्यादा फॉलो करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि नैस्डैक फ्यूचर करीब सौ पॉइंट ऊपर जाके बंद हुआ था और डाउ करीब ढाई सौ पॉइंट गिर के बंद हुआ था। तो थोड़ा सा ये जो वीक है ये काफ़ी वॉलेटाइल रह सकता है, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे अलर्ट रहना है। अगर आपको कोई भी ट्रेड लेनी ही लेनी है तो आप नेगेटिव साइड के सेटअप पे ज़रूर लीजिएगा। पॉजिटिव साइड पे अगर आपको कोई ट्रेड दिख रही है तो उसको आप अवॉइड कर सकते हो या फिर एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के प्ले कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका निफ्टी है और बैंक निफ्टी है, दोनों मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं। तो कल देखते हैं क्या होता है मार्केट में खुलने के बाद। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।